आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इंटरेस्टिंग भी है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा महिलाएं अगर परेशान होती हैं, उनकी प्रेगनेंसी नहीं रुक रही है, तो उनके लिए एक एक मंथ बहुत ज़्यादा भारी पड़ता है। तो आपको एक अंदाजे कैसे लग सकते हैं कि इस बार आपका शायद पीरियड आने वाला है या फिर प्रेगनेंसी रुकने वाली है? कुछ मैं आपको छः ऐसे पॉइंट्स के बारे में बताऊंगी, कुछ ऐसे लक्षण जो कि आपके शरीर में दिखाई देते हैं। अगर उनमें से दो से तीन भी आपके साथ अगर मैच कर रहे हैं तो आप इसे प्रेगनेंसी के लक्षण समझ सकते हैं, क्योंकि जिस दिन महिला का पीरियड आता है उसके बीसवें दिन के बाद से ये सारे लक्षण दिखाई देना शुरू होते हैं। और बीसवें दिन के बाद से ये क्यों बताया जाता है? क्योंकि इसके बाद इम्प्लांटेशन का काम शुरू होता है और इम्प्लांटेशन यानी कि आपकी प्रेगनेंसी की शुरुआत। अगर इम्प्लांटेशन सक्सेसफुल हो गई, इसका मतलब कि प्रेगनेंसी भी आपकी रुकने वाली है, रुक गई है। लेकिन अगर इम्प्लांटेशन फेल हो जाता है तो आपकी प्रेगनेंसी डिस्कार्ड हो जाती है, क्योंकि जैसे अगर मान लीजिए कि सक्सेसफुल फर्टिलाइजेशन हुआ था लेकिन इम्प्लांटेशन अच्छे से नहीं हुआ तो आपकी प्रेगनेंसी नहीं रुकेगी। लेकिन सबसे थर्ड और महत्वपूर्ण चरण होता है इम्प्लांटेशन का। अगर इम्प्लांटेशन अच्छे से हो गई, आपके यूट्रस की वॉल पे जैगोट अच्छी तरह से चिपक गया, उसकी वहाँ पर फंक्शनिंग होने लगी, उसकी ग्रोथ होने लगी, इसका मतलब कि आपकी प्रेगनेंसी कंसीव हो गई। और उसके बाद से आपके शरीर में तमाम तरह के चेंजेस दिखाई देना शुरू होते हैं। उन तमाम तरह के चेंजेस में कुछ ऐसे छः लक्षणों को इस वीडियो को मैंने समराइज़ किया है। उसमें से अगर आपको दो से तीन भी दिखाई देते हैं तो ये आपकी हंड्रेड एंड टेन परसेंट प्रेगनेंसी के लक्षण है। तो ये वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है, प्लीज़ शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम हर्षिता वर्मा है और आपका मेरे चैनल twins my world पे बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले बात करते हैं कि पीरियड के बीसवें दिन के बाद से क्या-क्या बदलाव आते हैं अगर सक्सेसफुल इम्प्लांटेशन हो जाती है तो। इम्प्लांटेशन का एक महत्वपूर्ण फेज होता है implantation cramp. Implantation cramp 99% महिलाओं को फील ज़रूर होती है। कई बार क्या होता है कि आप इतनी बिजी रहती हैं, आपको अंदाजे नहीं लग पाते हैं, लेकिन अगर इम्प्लांटेशन अच्छे से हो गई तो हल्के से टिश्यूज़ आपके यूट्रस के हल्के से खुरसते हैं। अब ऐसे केस में ये हल्की पेट में ऐंठन आना या चुभन जैसा दर्द होना महिलाओं को ज़रूर फील होता है। अगर इस तरह के लक्षण आपको फील होते हैं, अगर आपको लगता है कि हल्के फुल्के से आपको क्रैम्पिंग पेट के किसी लेफ्ट साइड में या राइट साइड में आपको कभी भी अगर फील होता है तो ये आपकी प्रेगनेंसी के लक्षण हैं। वहीं पर दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ कि जब जाइगोट पूरे अच्छे तरह से वहाँ चिपक जाता है, उसकी ग्रोथ वहाँ पर होने लगती है, तो काफ़ी ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत होती है। तो महिलाओं को अगर सडन बहुत ज़्यादा भूख लगती है, प्यास लगती है, बहुत ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत लग रही है, यानी कि उनकी जो फूड लेने की जो इंटेक है, जो क्वांटिटी है, अगर वो बढ़ गई है तो ये भी आपकी प्रेगनेंसी की ही निशानी हो सकती है। लेकिन बहुत सारे लोग यहाँ पर कॉन्ट्राडिक्ट करेंगे, बोलेंगे कि भूख प्यास नहीं लगती है। उसके बारे में भी मैं आगे बताऊंगी आपको कि ऐसा क्यों होता है। लेकिन अभी आप जान लीजिए कि भूख आपकी ज़रूर बढ़ेगी, चाहे आपके थोड़ी सी ही मात्रा, थोड़ी सी कैलोरीज ही आप ज़्यादा लो, लेकिन आपकी भूख ज़रूर बढ़ेगी।
वहीं पर तीसरे इंपॉर्टेंट चीज़ की बात करूं कि इम्प्लांटेशन क्रैम्पिंग के साथ ही साथ महिलाओं को अगर इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग भी होती है, जैसे कि मान लीजिए कि नॉर्मल ब्लीडिंग नहीं, बिल्कुल हल, हल्का सा एक से दो डॉट अगर आपको बूंद पैंटी के में दिखाई दे जाते हैं, जैसे कि पिंकिश कलर का हो सकता है, ब्राउनिश हो सकता है, कुछ मटमैला भी हो सकता है, क्योंकि अगर बहुत दिनों से अगर यूट्रस की अच्छी तरह से क्लीनिंग नहीं हुई है तो उसकी वजह से भी जो ब्लड का कलर है वो थोड़ा मटमैला आ सकता है। लेकिन इस समय आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ये बिल्कुल 110% आपकी इम्प्लांटेशन का लक्षण हो सकता है। तो आपको इम्प्लांटेशन को ज़रूर नोटिस करना चाहिए क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फेस है। तो ये जो तीसरा लक्षण है इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग, ये बहुत सारी महिलाओं को फील होती है। वहीं पर अगर मैं फोर्थ पॉइंट की बात करूं तो बहुत सारी महिलाओं को अगर काफ़ी ज़्यादा आप देखिएगा कि उनके अंदर थकावट हो रही है। ये थकावट होने का कारण भी है कि आपके शरीर में बच्चे की ग्रोथ के लिए पूरी की पूरी एनर्जी ड्रेन आउट हो रही है। जब आपकी एनर्जी अंदर से ड्रेन आउट होगी तो ऑब्वियस सी बात है कि आप बिल्कुल थका थका महसूस कर सकते हैं, जो कि बिल्कुल ऑब्वियस सी बात है। जिस तरह से अगर आप पहले जितनी एनर्जी में काम किया करते थे, अगर आपको काम में कमी आती है, आपको हल्के फुल्के कोई काम करते हैं और लगता है कि बहुत ज़्यादा थक गए, तो 110% ये आपकी प्रेगनेंसी के लक्षण हो सकते हैं। वहीं पर फिफ्थ इंपॉर्टेंट पॉइंट की बात करूं तो आपको अगर हल्की हल्की सी ब्रेथलेसनेस भी लग रही है, जैसे कि सांस लेने में तकलीफ हल्की फुल्की, जैसे कि आपको लगेगा कि मेरी सांस बहुत चढ़ रही है, आपको ऐसे लगेगा कि बहुत ज़्यादा मैं थका थका फील कर रही हूँ और सांस भी नहीं लिया जा रहा है, तो ये भी प्रेगनेंसी के लक्षण हो सकते हैं। क्योंकि इसके साथ ही साथ अगर आपको सर दर्द है, आप बहुत ही अनईजी सा डिस्कम्फर्ट सा फील कर रही हैं, तो ये प्रेगनेंसी के लक्षण हो सकते हैं। और ये प्रेगनेंसी के लक्षण मैंने खुद अपने प्रेगनेंसी के टाइम पे महसूस किया है और ये बहुत ही सॉलिड सा लक्षण है। मतलब ऐसी थकान और ऐसा ब्रेथलेसनेस मुझे कभी भी कभी भी लाइफ में कभी फील नहीं हुआ। तो ये प्रेगनेंसी की बहुत बड़ी निशानी है, इसको आप इग्नोर ना करें। वहीं पर अगर मैं सिक्स्थ इंपॉर्टेंट पॉइंट की बात करूं तो आपकी क्रेविंग को लेके ये चीज़ें बढ़ जाती हैं। अब क्रेविंग कैसे होती है? कई बार क्या होता है, किसी एक पर्टिकुलर फूड को खाने की इच्छा बहुत ज़्यादा करने लगती है, आपको लगता है कि ये खा लेती हूँ तो मुझे बहुत अच्छा फील होगा। लेकिन अगर आपका पीरियड आने वाला होगा तो आपको एक पर्टिकुलर चीज़ को खाने की क्रेविंग नहीं होगी। जनरली अगर आपका पीरियड में आप हैं तो चॉकलेट आप प्रेफर कर सकते हैं, लेकिन क्या होता है कि जब आप फूड की क्रेविंग आपको हो रही है प्रेगनेंसी के टाइम पे, तो ये किसी भी चीज़ के लिए हो सकती है और आपका जी बहुत ज़्यादा मचल सकता है। और कई बार कुछ ऐसे फूड आइटम होते हैं या कुछ ऐसे आइटम होते हैं जिसकी स्मेल आपको बर्दाश्त नहीं होती है, तो कई बार वो महिलाएं जो होती हैं नॉजियाटिक फील करती हैं, उनको वॉमिटिंग जैसी फील होती है। यही वो इकलौता कारण है जिसकी वजह से आपको खाने में अरुचि आती है, सिर्फ स्मेल की वजह से। क्योंकि ऑलरेडी मैंने आपको पहले बताया कि आपकी प्रेगनेंसी में भूख बढ़ने वाली है, तो डेफिनेटली आपकी कैलोरी की इंटेक बढ़ेगी और बढ़ना भी चाहिए, क्योंकि बच्चे की अच्छी ग्रोथ के लिए आपको कैलोरी का इंटेक ज़रूर थोड़ा सा बढ़ाना चाहिए। लेकिन अगर आपको किसी नोजियाटिक हो रहे हैं, आप किसी पॉइंट ऑफ टाइम पे आपको ऐसा लग रहा है कि ये फूड जैसे आपको प्यास देख के बहुत ही उबकाई आ रही है, तो ये जनरल सी बात है, ये नॉर्मल सी बात है कि आपकी प्रेगनेंसी कंसीव हो गई है और इसी वजह से आपको खाने की इच्छा नहीं करती है। तो ये जो नोजिया है, वॉमिटिंग है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट लक्षण है, इसको भी आपको इग्नोर नहीं करना चाहिए। और इन लक्षणों में से अगर दो से तीन लक्षण भी आपके साथ मैच कर रहे हैं तो हंड्रेड एंड टेन परसेंट आपकी प्रेगनेंसी कंसीव हो चुकी है। अगर इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी, पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर एक बार विजिट करिए, उसके बाद ही आप सब्सक्राइब करिए और मुझे Instagram पे फॉलो करना ना भूलें। और आज खुशखबरी इस बात की देना चाहूँगी, आप सबको धन्यवाद भी देना चाहूँगी कि आप सबके प्यार की वजह से आज एक लाख फॉलोवर मेरे वहाँ पर Instagram पे कंप्लीट हुए हैं। बस इसी तरह का प्यार और विश्वास बना के रखिए और मेरे वीडियोस देखिए, काफ़ी हेल्पफुल वीडियोस हैं, आपके ज़रूर काम आएंगे। Thank you so much for watching Twins My World.